हेलो फ्रेंड्स, मैं कल्पना आप सभी का स्वागत करती हूँ Sanya Gardening चैनल में। आज हम बात करेंगे कि हम घर की ही मिर्च से किस तरह से मिर्च का पौधा उगा सकते हैं। तो घर में ही जो हमारे यहाँ मिर्च आती है, हरी मिर्च, उसी से मैंने इस प्लांट को भी ग्रो किया था और इस प्लांट को मैंने जनवरी में ग्रो किया था और इस टाइम ये देखिए बहुत ही अच्छे से ग्रो हो गया है और इस पर ये देखिए chilli भी आने लगी है। ये देखिए बहुत सारी इस पर chilli अब आ रही है। तो ये बहुत ही इजी टू ग्रो है, आप घर की ही हरी मिर्च से इसको ग्रो कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, हरी मिर्च जब हम फ्रीज़ में रख देते हैं या बाहर रख देते हैं, वो कुछ टाइम के बाद वो लाल हो जाती है। तो जो लाल हो जाती है हरी मिर्च, उसको हम यूज़ करेंगे। या फिर जिस तरह से ये देखिए प्लांट पर ही लगे लगे जब ये देखिए जो हरी मिर्च है वो लाल हो गई है, तो हम इसको ग्रो करेंगे तो ये भी बहुत ही जल्दी ग्रो हो जाएगा। या फिर जो रेड chilli आती है उसको भी आप ग्रो कर सकते हैं। तो मैं इससे ग्रो करके दिखाऊंगी। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस तरह से इस मिर्च को मैं तोड़ लेती हूँ। सिर्फ एक मिर्च से ही आप बहुत सारे पौधे उगा सकते हैं। तो मैं सिर्फ एक मिर्च का यूज़ करूँगी अभी और दिखाऊंगी कि आपको किस तरह से इसे ग्रो करना है। तो फर्स्ट मैंने इसको तोड़ लिया, उसके बाद मैं इसके seeds को निकाल लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, इसको seeds को निकालने के लिए बस आपको इस तरह से कट लगा देना है। और ये देखिए इसमें seeds हैं, इसके जो seeds हैं इसको मैं ले लेती हूँ हाथ में। और इसके seeds को ग्रो करने के बाद हाथों को बहुत अच्छे से साबुन से ज़रूर धोइएगा, क्योंकि जो रेड chilli होता है बहुत तेज़ आंखों में लगता है। तो अगर आपने इसका गलती से भी आपका हाथ आंखों में लग गया तो बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। तो इस तरह से हमने seeds को निकाल लिए। निकालने के बाद अब हम पॉट तैयार करते हैं और उसमें सीड को लगा के दिखाते हैं। तो आपको उसको किस तरह से ग्रो करना है, सबसे पहले जिस मैं इसमें थर्माकोल इसी बॉक्स में ग्रो करके दिखा रही हूँ, तो आप कोई पॉट ले लें और उसमें सिर्फ नॉर्मल गार्डन सॉइल डाल लें। मैंने इसको सिर्फ नॉर्मल गार्डन सॉइल में ग्रो किया था। आप चाहें तो उसमें थोड़ा सा कोकोपीट भी डाल सकते हैं, क्योंकि थोड़ा सा जैसे कोकोपीट डालने से seeds जो होते हैं वो जल्दी जर्मिनेट होते हैं। तो फर्स्ट आपको क्या करना है, सबसे पहले सॉइल को अच्छे से उसकी गुड़ाई कर लीजिए। गुड़ाई करने के बाद आपको क्या करना है, इस तरह से पतली सी इस तरह से स्पेस बना लीजिए। एक स्पेस इस तरह वन लाइन, और जितने seeds हैं उस हिसाब से आप इस तरह से लाइन बना लीजिए। तो आप जितने ज़्यादा seeds को ग्रो करेंगे आपको ज़्यादा बेनिफिट होगा, क्योंकि ज़्यादा seeds को ग्रो करने पे ये फ़ायदा रहता है कि ज़रूरी नहीं है कि हमारे जितने भी seeds हैं वो सभी ग्रो हों। तो इस तरह से करने के बाद आपके पास जितने भी seeds हैं सभी को इस तरह से इसमें डाल दीजिए और डालने के बाद उन्हें इस तरह से सॉइल से कवर कर दीजिए।
कवर करने के बाद आप इसको पानी दे दीजिए अच्छे से और इस समय रेनी सीज़न है तो ज़्यादा आपको पानी देने की भी ज़रूरत नहीं है। और फिर आप इसे एक हफ़्ते के लिए सेमी शेड में रख दीजिए और फिर आप जब उसमें थोड़े थोड़े से प्लांट्स निकलने लगेंगे तब आप उसे फुल सनलाइट में रख दीजिए। chilli प्लांट जो होता है ये बहुत ही धीरे धीरे ग्रो करता है। ये मेरा इतना बड़ा सा प्लांट आठ महीने के बाद हुआ है। तो chilli का प्लांट जो है वो बहुत ही धीरे धीरे ग्रो करता है। तो एक महीने में आप देखेंगे बहुत ही छोटा इसका प्लांट है और इसको ग्रो करने का कोई भी पर्टिकुलर कोई सीज़न नहीं है, इसी सीज़न में ग्रो करना चाहिए। आप किसी भी सीज़न में chilli प्लांट को ग्रो कर सकते हैं। तो ये बहुत ही ईजी तरीका, घर की ही हरी मिर्च से आप पौधा ग्रो कर सकते हैं, प्लांट खरीदने की भी कोई ज़रूरत नहीं। तो इस तरह से आप भी ग्रीन chilli से ही chilli के पौधे को ग्रो कर सकते हैं बहुत ही ईजी तरीके से। तो मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। Thank you.